इसने बांग की है कि दिल्ली सरकार इस मामले पर स्थिति को साफ करें दिल्ली सरकार को स्पष्ट करना होगा कि जो MCD नौर्चोन उनके जो चेर्में जेप्रकास उन्होंने स्पष्ट किया है कि इस दोरान में मार्ज से अब तक जो करोना वायरस से समंदित डेथ उन्होंने क्रिमेशन दोजार अठानमे लोगों का किया है जबकि दिल्ली सरकार के दोरा कहा जा रहा है कि करोना से समंदित 900 किट क्रिब देते तो यह क्या जो डेथ के आकड़ों को कम आकना है कम दिखाने की कोशिश है या फिर सरकार इसको बात को विश्पस्ट करें कि जो बागी के 1000 केसीज है 1000 से उपर केसीज है वो अन्य बिमारी से समंदित है या करोना वायरस से समंदित है कॉंग्रेस पार्टी सर रादिका जी हमारे साथ है रादिका जी दिल्ली सरकार तो कह रही है और हमने जो आंकड़ा दिया है उसको हाई कोट भी सही मान रहा है निहा जी बहुत अफसोस की बात है कि एक बार फिर दिल्ली आम आनमी पार्टी और भाजपा की जो लड़ाई की चक्की है उसके बीच में फिर से पिस्ती जा रही है हमने देखा किस तरीके से नौ तारीक को तो आम आनमी पार्टी ने डेटा तक नहीं रिलीज करा क्या निम्बरों की गड़बड़ी और भेरा फेरी करते हैं कि ये डेटा नहीं रिलीज कर पाते हैं और जब डेटा रिलीज भी करते हैं, तो अगले दिन, एक दिन पहले का अगले दिन की रात को डेटा रिलीज किया जाता है. जो सरकार दिली की जंदा को डेटा तक नहीं बता पारी, वो लडाई कैसे लड़ रही होगी, ये सब के सामने हैं. और सामने है सबूत तो, कि आखड़े तो इनके कभी मैच करें नहीं, पहले दिन, आखड़े के अलग आखड़े पताती हैं, और फिर पांच-पांच-छेचे दिनों बाद उनको अड़ करती हैं. आगर आप देखेंगे, पंजाबी बाद क्रेमेटोरियम जो है, वो अब कोवेड वाला क्रेमेटोरियम हो चुका है, वहां पे करीबन 65-75 क्रेमेशन इन डे अलाउड होती हैं, वहां पर 3-4 दिन की वेट लिस्ट तो आंक्रे कित्ते हैं, वो भयानत आंक्रे सब के सामने है अगर क्रेमेटोरियम में 4-4 दिस्की वेड लिस्ट चल रही है, तो मौते तो हो रही हैं, लेकिश सब्चाई से क्यों भाग रही है, अमामानी पाद की सब्सकार मेरे साथ राधिका, मेरे साथ जल्दी सौरभ भारद जुड़ेंगे तो आपके सवाल का में जवाब लूगी, लेकिन क्या ये मानू मैं किस मुद्धे पर कॉंग्रेस और बीजेपी जो हैं, वो एक साथ हैं, मतलब जो बात बीजेपी कह रही है, वही बात कॉंग्रेस कह छी हैं दिल्ली के जनता के साथ है, और दिल्ली की जनता इस समय बहुत परेशान है और दुखी है, हम घर से निकलने से पहले दर्ते हैं, दिल्ली की जनता अपनी खिडकी तक जाने से डरती है, क्योंकि पता नहीं कोवड कई खिडकी से ना आ आ जाए, इत्ता खौफ है, कि सवालों का जवाब सौरभ भार्द्वाजी दे पाएंगे, वो जल्द हमारे साथ जुडेंगे, लेकिन उससे पहले आम आदमी पार्टी का ये दावा है, कि कुरोना के मौत के आंकडे एक डॉक्टर की कमिटी जारी करती है, और इससे हाई कोट भी सही मान चुका है, लेकिन MCD उची राजनीती कर रही है। इस महा संकट के दौर में भी अपनी ओची राजनीती करना चाहती है, तो वो स्वतंत रहे हैं, उस पे मैं क्या बोल सकता हूँ? प्रेस कोट प्रेस करने के लिए उनका पदारपड हो जाना, एड देना, और एड में बहुत बड़े करना, उनका एक बड़ा एक इसके पिछे, बड़ा बरस्ताचार का एक खेल चूच चल रहा है, वो सब को सामने आने वाला है। मैं पूचना चाहता हूँ इक से, मैं 30,000 बैड का ये दोग दावा कर रहे थे कुछ दिर पहले आर्वित के लिए उनका प्रेस को प्रेस में आपके बास कर रहे थे, आभी बोल रहे हैं कि हमारे पास 9,000 बैड की उरस्ता करेंगे, तो बताएं किस तथे पर इनका माना चलते चलते राधिकाम, मैं आपसे संक्षिप में जानना चाहूंगी, दिल्ली के जनता के लिए, क्या इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए, और अगर हाँ, तो इस मामले की जांच कौन करेगा? यह पर सवाल अभी भी उसका जवाब नहीं मिला है, क्या दिल्ली में 2,000 से जादा मौते हुई है, क्या इन दोनों को, चाहे M.C.D. में भाजपा की सरकार हो, चाहे दिल्ली में आम आन्मी पार्टी की सरकार हो, क्या इनका कोई दायक्वर दिल्ली के जनता के प्रती नहीं पंता क्या इनका दायक्वर दिल्ली में आपस में लगते रहें, ठीक है दो, देखें सबसे बड़ा सवाल, सबसे बड़ा सवाल यहां पर यही है, कि आखिर सही सचाई जो है, सही तस्वीर, वो सामने आनी चाहिए, और कम से कम इतनी, इतनी मुश्किल वक्त में दिल्ली मे मौत के आंक्टो पर सियासत नहीं होनी चाहिए, वक्त मेरे पास इतना है, बहुत बहुत शुक्रिया, आप सभी का मारे सब्सक्राइए,